एक लाल सूट केस में एक यूती का सव मिला था जिस पे गोलियों की निशान थे उसकी सिनाक्त के लिए हमारी कई टीमें लगी थी करीब 14 टीमें काम कर रही थी मैनोली हम लोगों ने उसकी सिनाक्त की और बदरपुर थाना छे तर दिल्ली की रहने वाली यूती है जो पूस्ताज में जानकारी आई कि ये 17 तारीक को दिन में इसके फादर से इसकी कहा सुनी हुई थी ये लगी अपने मर्गी से एक लड़के से सादी कर ली थी जिसको लेकि परिवार में मनमुटाव चल रहा था और उसी कहा सुने में फादर ने इसको दो बूली मारी थी लास को रात में घर में ही रखे रहे और सुगा तीन बजे के आसपास अपनी ही गाड़ी से मा और बाप दोनों लोग लेके उसको लाज शूपकेस में रखके ले आए और यहां डाल के वापस चले गए थे हमारी पुलिस ने जांच में ये पाया कि मा और बाप के बयानों में अंतर है जब हम लोगों ने इस पे ठीक से बात की तो ये बात फुलती चली गई और उन्होंने सुखकार किया कि हमने अपने घर में ही इसकी हत्या करके यहां डेट बाड़ी लाके डाली थी सर भजय क्या दिये सकते हैं लड़की चूंकि बालिक थी और अपने मरजी से एक शत्रपाल नाम के लड़के से साधी कर ली थी आरिसमाज मनलिर में इसको लेके परिवार में काफी मन मुटाव था और लड़की बिना बताय भी घर से चली जाया करती थी जिसको लेके माबा सब्सक्राइब ने जड़े से काम किया और हम लोगों ने सको जल्डे सब्सक्राइब रहिए अपने मायके में हीटा रही थी साधी उन्हों ने की आरिसमाज मंदीर में जिसका यह रापी अपने मायके में है